वाई नीतु बिस्ट इस एन इंस्पिरेशन टू मैनी स्पेशली मैं आज बात करने वाली हूँ अपने बारे में भी कि नीतु बिस्ट किन-किन चीजों में मुझे भी इंस्पायर करती है बहुत सारी बाते जैसे कि आप सबको पता है मैं इस वीडियो को बनाने में थोड़ी सी लेट हूँ क्योंकि मेरी तब्बेट ठेक नहीं चल रहे थी और on the other side controversy कई और चल रहा था अब सबको ही पता है तो मैं बस एक वीडियो टाल दे रहे थी मेरे बस उत्ता ही बहुत था जब लगता रही ज़रूरी है वीडियो डालना तो डाल दे थी पर अभी प्रॉपर्ली बनाने जा रहे हूँ वाई नीतु बिस्ट इस एन इंस्पिरेशन जैसे कि आप सबको पता है कि नीतु को अवार्ड मिला था किस से वो भी हरियारा के सीम से सारे यूट्यूबर्स यहां तक नहीं पहुँच पाते स्पेशली एक लेडी जिसके कहते है न एक वोमेन यहां तक पहुँची वो अपने आप में बहुत बड़ी बात है और मैंने जहां तक देखा और जब मैंने उनको देखा यह अवार्ड रिसीब करते हुए खेर मैंने इंस्टेग्राम पे उनकी पोस्ट एक दिन पहले ही देखिया था ब्लॉग बात में आया पर जब मैंने यह देखा मुझे इतनी जादा खुशी हुई खुशी के साथ-साथ पता है 50% खुशी और 50% मोटिवेशन मिला यार कि इंसान क्या नहीं कर सकता अपनी लाइफ में बस इंसान को जुनून होना चाहिए एक अगर मैं बताओं तो नीटू एक अच्छी बहू एक अच्छी बेटी और एक अच्छी इंस्पिरेशनल वुमेन है हर उस लड़गी के लिए जो उनके ब्लॉग्स को देखता होगा अब कुछ पॉइंट्स में अपने बताती हूँ कि मैं उनसे किन-किन चीजों में इंस्पायर होती हूँ मैं सबसे पहले देखो मेरे साथ बहुत प्रॉब्लम है मैं लेट उठती हो है ना मैं उनके ब्लॉग्स देखती हूँ हम सब को इक पता है वो साड़े नोग दस तक सो जाती है मतलब इस एरा में एक बहुत ही अच्छी लाइस्ट्राइल जीती है सुबे पांच बजे चार बजे उठती है योगा करती है पहले जिम जाया करती थी अब उन्होंने जिम चोड भारत ये चीजों को एक्सेप्ट कर लिया है योगा करती है तो ये हल्दी लाइस्ट्राइल पते मैं बहुत ही अन्हल्दी लाइस्ट्राइल जीती थी लेकिन धीरे धीरे मेरे अंदर उनको ये सारी चीजे करते थी बहुत इंप्रूब्मेंट हुए हलाकि मेरा सुबा उठने वाला थोड़ा सा अभी भी गड़बड है बाट आयम ट्राइंग टो इंप्रूब इट है ना और हमने जब देखा कि अवार्ड रिसीव हुआ तो एक बात में यहां पर और एड करना चाहूंगी आड आन करना चाहूंगी कि वो अवार्ड का सेलिब्रेशन करने सिर्फ आय थी कीरती दी उनकी बहन मा तो ओविसली हुँगी ही फोन में के रहा पर बात हुई हुँगी नी तुके बाकी हस्बेंड ओविसली हर हस्बेंड को खुशी होती है बहुत खुशी थी दोनों ही गया थे साथ में पर वो अवार्ड की खुशी मैंने उनके इनलाउस में नहीं देखा ना किसी ने उसके बारे में जिक्र किया देखो यहीं सारी चीज़े जो होती है वो फैमली में फ्रैक्शन दलवाती है आज यहां पर हम किसी की बुराई नहीं करेंगे किसी की चुगलिया नहीं करेंगे बस एक बात यहां कहना चाहूंगी कि जो पैरेंस होते हैं इस्पेशली ससुराल के पैरेंस वो अगर अपनी बहु को जिसकी बहु की यार इतनी बड़ी सम्मान दी गई है जिसकी बहु इतनी बड़ी है उस बहु के बारे में अगर दो शब्द आखे भी प्यार से सोशल मीडिया पे बोल देते हैं जो भी इन-लोज है ना तो वो भी अपने आप में बहुत सम्मान की बात होती है मैं तो कहती हूँ आप लोगों को एक छोटा सा सेलेब्रेशन रखना चाहिए नीटू के इस अवार्ड विनिंग सेरिमेनी के लिए है ना और इंसान को प्राउड फिल होना चाहिए ना इन-लोज इस पेशली माता पीता जो है साथ ससूर अगर वो अपनी बहु पे प्राउड फिल करेंगे पजाए इसके कि हमारे लिए दोने बहुएं बराबर हैं एन-ल एन-ल चलिए आप एक बहुत लॉजिकल बात बिताती हूँ कि हाँ बराबर सब बच्चे हैं सब बहुए हैं पर वो आपके लिए हैं अब दोनो बहुएं एक समान तो होंगे नि एक बहुत कुछ अपने लाइफ में कर रही है एक उससे थोड़ा सा नहीं कर रही है तो जो बहु जादा कर रही है उसको उसके हाड़वक की एप्रिसियेशन तो अपने साससूर से मिलना ही चाहिए है कहने कि मैं कोछ गल झाल रही यहां पर तो इन सब चीजों में टूब टूब करेंगे आप अपनी फैमिली को इंस्पायर करेंगे मोटिवीट करेंगे एक कर रही है एक को हम एप्रिशेट करें तो दूसरी भी करें, दूसरी भी महनत करेगी है ना बजाए इसके कि हम equal treat करते equal आप treat करिए लेन देन में करिए सान चीज़ों में करिए पर जो महनत है hard work है वो दोनों का अलग-अलग है तो यहाँ पर यह चीज़ का differentiation देना चाहूंगे जो parents बार-बार कहते हैं यहाँ पर की चीज़े बराबर है equal है और यह चीज़ देखो मैं इसलिए बोल रही हूँ न क्यूंकि मेरे comment section में आके बाकियों में तो करी रहे थे बाकि नितु के भी channel पर कर रहे थे लगन भाई के भी channel पर कर रहे थे आप लोगों के खुद के channel पर मैंने comments पड़े है नीतु को ignore किया जा रहा है नीतु को यह किया जा रहा है और मेरे comment में भी भर भर के comments आयते हैं कि ignore किया जा रहा है अब कुछ लोग जो parents है वो पूछेंगे ignore किस बात का यह जो भी तो देखो ignorance यहीं थी कि जो इंसान इतना कुछ अचीव कर रहा है उसको थोड़ा से appreciate कर दीजी थोड़ा सा उसकी तारीफ कर दीजी वो उसी में खुश हो जाएगा क्योंकि जिसके पास सब कुछ है उसे कुछ नहीं चाहिए उसे बस आपके मूँ का प्यार चाहिए आपके मूँ का सम्मान चाहिए जो आप उसे दे देंगी तो उसे और दुनिया में कुछ भी नहीं चाहिए तो शायद इसी वज़े से जो audience है वो कह रही थी कि ignore किया जा रहा था मैं यहाँ पर एक और बात बोलना चाहूंगी कि नीतु जो है न वो एक यह सच में इंस्पायर करने वाली वोमन है अ ओल राउंडर में कहूंगी हर चीज में लाइक यार शी इस ब्यूटिफुल एस वेल और ब्यूटिफुल के साथ साथ यार गुद टॉकिंग स्किल्स भी है समझने वाली स्किल्स भी है पड़ी लिखी भी है इंगलिश भी बोल लेती है वाल अब जहां जिस तरीके से रहने बोलो वैसे भी रह लेती है गाओ के भी संसकार जान लेती है शहरों में भी शहरों के तरीकों से रह लेती है अबरॉड जाए तो अबरॉड की तरह रह लेती है भारत में आये तो भारत ये नारी बनके भी रह लेती है तो जहां जैसा वैसा वो रह लेती है मतलब हर एक चीज आता है उसको तो यहां पर ओविसली एक इंस्पाइरिंग लेडी तो वो है है ना फ्रम जीरो टू हीरो वाली जो स्टोरी है यह जो स्ट्रगल और इंस्पाइरिंग स्टोरी है यह सब चीज़े अक्चुली मैं नीतू को जाना सी है क्योंकि नीतू है जो शुरू से महनत करके यहां तक बनी है और लगन भाया तो ठीक है बने है मैं यह नहीं गह रही उन्होंने महनत ने कर रहा है पर अच्छी लगाओ तो आज बहुत जादा रिच तो अच्छी महनत ने करा है काफी जादा करा है यह वीडियो अपको अच्छा लगा हो तो आज चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हुए जाना झाल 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 झाल